UAE में भारतीय महिला ने जीता स्क्रैच कार्ड गेम में 4 लाख रुपए। नमस्कार, मैं हूं प्रिया झा और आप देख रहे हैं uae khabar. UAE में भारतीय महिला ने साढ़े चार लाख रुपए जीत लिए हैं, वो भी स्क्रैच कार्ड गेम में। बता दें, महिला भारत के बैंगलोर की रहने वाली हैं। एक उनचालीस वर्षीय भारतीय प्रवासी ने ड्रीम आइलैंड के स्क्रैच कार्ड गेम में बीस हजार दिरहम यानी कि लगभग साढ़े चार लाख रुपए का भव्य पुरस्कार जीता है। गेम के विजेता बैंगलोर की रहने वाली साइस्ता परवीन 15 अगस्त को अपने बच्चों के साथ सऊदी अरब के रियाद स्थित अपने घर जा रही थी। इसी दौरान हवाई अड्डे के चारों ओर घूमते समय वो ड्रीम आइलैंड की टर्मिनल 3 शाखा से गुजरी, जहां उन्होंने अपनी किस्मत को एक मौका देने का फैसला किया। परवीन ने 50 दिरहम पर 3 लकी 7 कार्ड खरीदे और एक अतिरिक्त मुफ्त कार्ड भी प्राप्त किया। बता दें, अपनी जीत को लेकर साइस्ता परवीन ने बताया कि जब उन्हें पता चला तो उन्होंने कोई प्रतिक्रिया नहीं दी। साइस्ता ने कहा कि मेरे दिमाग ने काम करना बंद कर दिया था, इसीलिए विक्रेता को दोहराना पड़ा कि मैं जीत गई हूँ। उन्होंने आगे बताया कि मेरे बच्चे मुझसे भी अधिक एक्साइटेड थे। संयुक्त अरब अमीरात में गेमिंग प्लेटफॉर्म खिलाड़ियों को ड्रीम आइलैंड जैसे चुनिंदा गेम खेलकर नगद पुरस्कार जीतने का मौका देता है। बता दें, प्रत्येक प्ले के लिए 10 दिरहम और 50 दिरहम के बीच शुल्क लिया जाता है। प्रतिभागियों को विभिन्न आकारों के पुरस्कार जीतने का मौका मिलता है। सबसे बड़ा 10 मिलियन दिरहम पुरस्कार होता है। विभिन्न ड्रीम आइलैंड खेलों के नियम और पुरस्कार अलग-अलग होते हैं, साथ ही पुरस्कार राशि भी अलग-अलग होती है। बता दें कि आमतौर पर UAE में तरह-तरह के ड्रॉ होते रहते हैं। ऐसे में अमीरात ड्रॉ ने अपने नवीनतम फास्ट 5 एडिशन गेम का जो है उसमें नए विजेताओं की घोषणा की थी और आपको जानकर हैरानी होगा कि इसमें भी भारत के मुंबई के नसीम अजाज शेख ने 50,000 दिरहम का पुरस्कार जीता था और वहीं संयुक्त अरब अमीरात के नागरिक माजिद सुल्तान इब्राहिम ने 25,000 दिरहम की जीत का जश्न मनाया था। 54 वर्षीय नसीम अजाज शेख संयुक्त अरब अमीरात में एक स्टोर सुपरवाइजर है। बता दें, नसीम 15 वर्षों से अधिक समय से संयुक्त अरब अमीरात में रह रहे हैं। आज उनकी स्माइल पास्ट में सामने आई चुनौतियों को छिपाती दिखती हैं। 2008 के फाइनेंशियल क्राइसिस के दौरान उन्होंने शेयर बाजार में अपनी सारी बचत खो दी थी, जो उनके और उनके परिवारों के लिए एक बहुत ही बुरा समय था। नसीम याद करते हुए कहते हैं कि वह 2 दिन की दुर्घटना थी जिसमें मेरी सारी बचत खत्म कर दी थी। वह हमारे लिए हार्ट ब्रेकिंग पीरियड था।
फिर भी जीवन की चुनौतियां अक्सर अलग-अलग अवसरों की ओर ले जाती है और एमिरेट्स ड्रॉ के साथ नसीम की कहानी उन्हीं अवसरों का नतीजा है। बता दें, समाधान खोजने के लिए दृढ़ संकल्पित नसीम एक स्टोर कीपर के रूप में उन्होंने शुरुआत की। हालांकि उनकी मेहनत सभी को दिखा और उनकी मेहनत रंग लाई और जल्द ही उन्हें स्टोर का सुपरवाइजर के रूप में प्रमोट भी कर दिया गया। संयुक्त अरब अमीरात में आर्थिक रूप से स्थिर होने के बाद नसीम ने अपनी रिटायरमेंट की योजना बनाते हुए होम लोन पर मुंबई में एक अपार्टमेंट खरीदा। बता दें, फास्ट फाइव के साथ पचास हजार दिरहम जीतने पर नसीम ने कहा कि पचास हजार दिरहम की जीत मेरे लिए बहुत बड़ा आशीर्वाद है। ये मेरे होम लोन के लिए बची हुई राशि को कवर करती है। इससे मेरे कंधों से भारी बोझ भी उतर गया, मेरी चिंताएं कम होने लगी और मुझे अपनी बुजुर्ग मां के साथ रहने के लिए जल्दी रिटायर होने का मौका भी मिल रहा है। तो ये थी तमाम खबर। बने रहिए ऐसी खबरों के लिए uae khabar पर।